हाँ जी नमस्कार, आप सभी साथियों को TeamCA और OneExam के अपने इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूँ। Myself Sandeep Bishnoi, chartered accountant and account officer. आप सब लोगों को मैं Commerce के ही सब्जेक्ट्स के लिए पढ़ाने का काम करता हूँ और आज जो खबर मैं लेके आया हूँ बहुत बड़ी न्यूज़ है। Assistant professor 2023 2023 जो वैकेंसी इतने दिन से हम सब लोग जो इंतज़ार कर रहे थे, राहें देख रहे थे, वो आज हमारे समक्ष आ चुकी है। बहुत खुशी की बात है। हो सकता है आप में से कुछ लोग परेशान भी हो कि इतना जल्दी आ गया तो कैसे तैयारी होगा, वो प्रिपरेशन को लेके चिंता है, लेकिन वैकेंसी का आना बहुत अच्छी बात है क्योंकि वैकेंसी आई तो नहीं रही थी इतने टाइम से और अभी तो नोटिफिकेशन आया है, एग्ज़ाम क्या पता अक्टूबर में होगा कि नहीं होगा, उसके ऊपर अभी भी सवालिया निशान है। तो कुल मिला के नोटिफिकेशन आया, बड़ी अच्छी बात है क्योंकि नोटिफिकेशन आने के बाद एक दिशा मिल जाती है हमारी तैयारी को और सबसे इम्पोर्टेंट रिवर्स काउंटिंग जो है वो शुरू हो जाती है दिनों की कि अब से हम जो है 90 दिन है, 100 दिन है, 120 दिन है, इस तरीके से जो कैलकुलेशन करके जब पढ़ते हैं तो हमारी जो एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस जो होती है वो पढ़ने की बढ़ जाती है। बहुत सारी बातें डिस्कस करूंगा, खास करके Commerce से संबंधित नोटिफिकेशन देखेंगे, क्या क्या चीज़ें मेन जो पॉइंट्स है वो बताऊंगा मैं आपको 5-10 मिनट में, और प्रिपरेशन से संबंधित कुछ बातें जो मुझे लगता है कि मैं आपके साथ शेयर करूं तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए, Commerce के अंदर हमारे बेसिकली तीन सब्जेक्ट होते हैं, एक होता है ABST, एक होता है EAFM, एक होता है BADM। मैं ये वीडियो आप जिन आप में से जिन साथियों ने पहले दे रखा है एग्जाम तो वो थोड़ा स्किप करके देख सकते हैं और कुछ जो नए हैं तो उनके लिए भी थोड़ी जानकारी हो जाएगी। Commerce वैसे तो एक सब्जेक्ट है, लेकिन assistant professor जो एग्जाम होता है वो तीन सब्जेक्ट के अंदर Commerce की वैकेंसी करवाता है। ABST accounting and business statistics, economics and financial management, business administration and management. ठीक है, ये तीन सब्जेक्ट में इन्होंने बांट रखा है। अब इस एग्जाम का पैटर्न ऐसा होता है कि दो पेपर होते हैं, रिटर्न और एक सॉरी दो चरण होते हैं, एक रिटर्न होता है उसके बाद इंटरव्यू होता है। ठीक है, रिटर्न एग्जाम और इंटरव्यू। रिटर्न एग्जाम होता है 200 नंबर का, इंटरव्यू होता है 24 नंबर का। ठीक है, इस रिटर्न के 200 नंबर किस तरीके से होते हैं, इसमें पेपर होते हैं तीन टोटल, पेपर 1, 2 और पेपर 3। ये होता है 75 नंबर का, ये भी 75 नंबर का और ये 50 नंबर का। ये जो फर्स्ट पेपर है 1 और 2, ये दोनों होते हैं सब्जेक्ट के। ठीक है, मतलब अगर आप अकाउंटिंग एंड बिजनेस स्टैटिस्टिक्स से कर रहे हैं तो taxation, accounting, financial management, cost accounting, ये सब मिलके 150 नंबर। 50 नंबर जो होता है general studies of Rajasthan, Rajasthan का जो सामान्य अध्ययन है वो होता है।
ठीक है। टोटल 200 नंबर के लिए ये रिटर्न एग्जाम होता है। इसमें से जो लोग सेलेक्ट होते हैं तो सिलेक्शन का क्राइटेरिया ये होता है कि अगर 80 पोस्ट है तो मिनिमम कितने, न्यूनतम कह रहा हूँ, न्यूनतम लोगों को जो है वो इंटरव्यू के लिए कॉल किया जाता है टू टाइम्स, ठीक है, मिनिमम कह रहा हूँ। नॉर्मली होता है पाँच गुना छः गुना तक बुलाए जाते हैं, ठीक है। एग्जाम जो होते हैं वो दो शिफ्ट में होते हैं बेसिकली। एक दिन जो है आपका जीके का पेपर होता है पचास नंबर का, फिर एक दिन जो है वो सुबह और शाम में मिलके पेपर वन और टू जो सब्जेक्ट के वो जो होते हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो डबल कर दीजिए, हर क्वेश्चन आधे नंबर का होता है, तो पिचहत्तर नंबर के लिए डेढ़ सौ सवाल आपसे पूछे जाएंगे। पचास का जो जीके का है उसमें सौ सवाल पूछे जाएंगे और मार्क्स मैं आपको बता चुका हूँ। फिर चौबीस नंबर का इंटरव्यू होता है, तो इंटरव्यू तो आपको पता है दिखावे के लिए होता है, उसके अंदर क्या होता है कोई नहीं जानता क्या होता है, ठीक है। हम सबको प्रयास ये करना चाहिए कि जो रिटर्न एग्जाम होता है उसके अंदर हम अच्छे नंबर लेके आए, ठीक है। ये देखा गया है कि जो कट ऑफ रहती है इंटरव्यू के लिए, फॉर एग्जांपल ये कट ऑफ रही इस बार ABST के अंदर कि 120 नंबर जो लेके आया 200 में से, उसको इंटरव्यू के लिए कॉल किया गया जनरल कैटेगरी में, ठीक है। इंटरव्यू के बाद जो कट ऑफ रही वो 152 रही, जिसके 224 में से एक सौ बावन नंबर आए, मतलब कितनी वृद्धि हुई, 32 मार्क्स की, ठीक है। इंटरव्यू कितना था, 24 का, तो जो 120 21 वाला सेलेक्ट भी हुआ है उसने इंटरव्यू में 24 में से 24 नंबर भी ले आया तो भी वो सेलेक्ट नहीं हुआ। सिलेक्शन हुआ किसका, जो कहाँ पे थे, जिनके 120 की बजाय रिटर्न में नंबर थे 140 प्लस, ठीक है, कुछ तो 140 प्लस वाले भी रह गए थे, ठीक है, लेकिन ये मिनिमम क्राइटेरिया रहा था। हाँ, कुछ हो सकता है एक इक्का दुक्का अपवाद हो जो 140 से कम भी हो, ठीक है, लेकिन उनके पास कुछ और होगा जो आरपीएससी मेंबर्स को पसंद आया होगा वहाँ पे, ठीक है, तो उनको भी शामिल कर दिया होगा। बाकी जनरली यही क्राइटेरिया रहता है। हमारा प्रयास क्या होना चाहिए, एक मिनट, ये क्या आ गया बीच में। हमारा प्रयास ये रहना चाहिए कि रिटर्न के अंदर हम जितने मैक्सिमम मार्क्स सिक्योर कर सकें वो करें, ताकि इंटरव्यू के भरोसे नहीं रहना पड़े। इंटरव्यू में जनरल मार्किंग का पैटर्न मैं बता देता हूँ। अगर आप बिना सूटकेस जाते हैं, नॉर्मल कपड़े पहन के, हाथ में आपके कुछ नहीं है, तो आपको 24 में से चार नंबर, छः नंबर और आप बहुत अधिक पसंद आ गए तो आठ नंबर मिलते हैं। इससे ज़्यादा आप अपेक्षा नहीं करें, चाहे आप यूपीएससी के तीन बार इंटरव्यू दे चुके हैं, कोई मतलब नहीं। तो मायने क्या रखता है, रिटर्न के नंबर और सूटकेस, ठीक है। इसके बाद आगे आते हैं क्या एलिजिबिलिटी है। तो एलिजिबिलिटी इस बार थोड़ी सी डिफरेंट है, समझिएगा। आप Commerce के स्टूडेंट है तो खास कर समझिएगा, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन है, बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। पहली चीज़ हमारे पास होनी चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन, जहां वर्ड लिखा हुआ है मास्टर्स from relevant subject, ठीक है। मास्टर्स होती है post graduation from relevant subject, इसके ऊपर अभी आता हूं कि रेलेवेंट सब्जेक्ट से ये होनी चाहिए, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल आप ABST के लिए अप्लाई कर रहे हैं, अकाउंटिंग एंड बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, तो एमकॉम जो राजस्थान में होती है, राजस्थान यूनिवर्सिटी में, जेएनयू में, वहाँ पे एमकॉम तीन तरीके से होती है। एमकॉम ABST में होती है, EAFM में होती है और BADM में होती है। तो अगर आप इन दोनों यूनिवर्सिटी से हैं तब तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं है, क्योंकि आपकी डिग्री के आगे लिखा हुआ है एमकॉम ABST, मतलब आप ABST में, EAFM मतलब EAFM में और BADM मतलब BADM। दिक्कत है कहाँ पे, जो राजस्थान के इन यूनिवर्सिटी जहाँ पे ये इस तरीके से क्लासिफिकेशन के अलावा जहाँ से कर रखा है, जिनकी डिग्री में सिर्फ क्या लिखा हुआ है, एमकॉम लिखा हुआ है, तो उनके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि वो किस सब्जेक्ट से अप्लाई कर सकते हैं, किस सब्जेक्ट से एलिजिबल होंगे। और इस सवाल का जवाब आज आपको मैं यहाँ पे दूंगा। इंडियन किसी भी यूनिवर्सिटी से या एक्रीडेटेड फॉरेन यूनिवर्सिटी से आप डिग्री कर सकते हैं। तो अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे इस बार रखी गई है कि मिनिमम 55% आपके मार्क्स होने चाहिए पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर, ठीक है। जो रिलैक्सेशन है S C, S T, O B C उनको, एम बी सी को, तो उसके अलावा जनरल कैंडिडेट्स को 55% मतलब आपके नंबर होने चाहिए पीजी में, ठीक है। रेलेवेंट सब्जेक्ट वाली एक गणित बची, अभी बताता हूँ उसके ऊपर। दूसरा आपके पास होना चाहिए नेट या सेट, ठीक है। नेट का एग्जाम यूजीसी करवाती है, सेट का एग्जाम स्टेट में होता है, तो इनमें से कोई एक योग्यता आपके पास होनी चाहिए, या आपने पीएचडी कर रखी है, ठीक है। ये चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। बेसिकली दो चीज़ें हैं, एक तो पोस्ट ग्रेजुएशन रेलेवेंट सब्जेक्ट से, दूसरी नेट या सेट या पीएचडी। ये सब किस दिन चाहिए, जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा, जिस दिन सारे सब्जेक्ट के इंटरव्यू शुरू होंगे, उसका फर्स्ट डे जो होगा इंटरव्यू का, उस दिन तक आपके पास ये निर्धारित योग्यताएं होनी चाहिए। अब सवाल है क्या सीए एलिजिबल है, क्या जो वीएमओयू से जिसने कर रखी है, वर्धमान ओपन से जिसने इग्नू से कर रखी है, जिनकी एमकॉम के अंदर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है ABST, क्या वो लोग एलिजिबल है? आइए, तो ये तीनों वाले तो क्लियर हो गए, ये तो एलिजिबल है ही। अब देखिए, अगर आपके पास जनरल एमकॉम है, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं लिखा हुआ है, तो क्राइटेरिया जो रखा जाता है कि जब आप इंटरव्यू देने जाते हैं तो इंटरव्यू के बाद आपको प्रोविजनली क्वालिफाइड किया जाता है। प्रोविजनली मतलब ये अभी आपके सब्जेक्ट्स वगैरह हम चेक करेंगे, उसके बाद आपको एलिजिबल मानेंगे। प्रोविजनली मतलब आपको बाहर नहीं भगाया जाता है अगर आपके पास जनरल एमकॉम है तो। फिर ये देखा जाता है जो इस बार एग्जाम में हुआ, जिनको प्रोविजनली सेलेक्ट किया गया था, उनके ये देखा गया कि उनकी एमकॉम की डिग्री में जो सब्जेक्ट लिखे हुए हैं और जो आरपीएससी के इस एग्जाम का जो सिलेबस है उस सिलेबस के अंदर जो सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं, फॉर एग्जांपल ABST के अंदर जो सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं financial accounting, management accounting, cost accounting, taxation, stats, और आपकी जो डिग्री है एमकॉम की उसमें जो सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं इनको क्या किया जाएगा, मैच किया जाएगा। और कम से कम 50% आपके सब्जेक्ट क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए, तो आप उस सब्जेक्ट से एलिजिबल कर दिए जाएंगे। कब? वो प्रोविजनली जब आपको कमेटी बैठती है, एक उच्च शिक्षा विभाग जो है कॉलेज एजुकेशन डिपार्टमेंट, और वो कमेटी ये निर्णय लेती है। हाल ही के एग्जाम्स के अंदर जो अपने Commerce के थे स्टूडेंट जिन्होंने जनरल एमकॉम कर रखी थी उन सबको इस तरीके से क्वालिफाई किया गया, ठीक है, ओके। इस कमेटी की रिपोर्ट जो है वो पब्लिक नहीं हुई है, ना वो करते हैं, लेकिन क्राइटेरिया यही रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको चेक करना है आपकी एमकॉम की डिग्री लेके आप बैठिए, ठीक है, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है होगा कि नहीं होगा। एमकॉम की डिग्री है आपके पास, उसमें सब्जेक्ट देखिए और उस सब्जेक्ट को आरपीएससी की साइड पे जो सिलेबस दे रखा है उससे मैच कीजिए, सब्जेक्ट कितने मैच हो रहे हैं पता चल जाएगा। 50% किसका, 50% जो आरपीएससी ने सिलेबस दे रखा है उससे मैच होना चाहिए। जैसे ABST के अंदर 8 सब्जेक्ट दे रखे हैं तो कम से कम 4 सब्जेक्ट तो मैच होने चाहिए, ठीक है, ओके। अगली बात, क्या वीएमओयू वालों को एलिजिबल किया? ये अब जो मैं बातें कह रहा हूँ ये बेस्ड ऑन जो लास्ट एग्जाम का जो ट्रीटमेंट हुआ उसके आधार पे कह रहा हूँ। इस बार एक नया फंडा और ऐड किया है, वो अभी मैं आता हूँ, मैंने ऊपर बताया था रेलेवेंट सब्जेक्ट पे एक बात मैं आपको और बताऊंगा, एक नोटिफिकेशन मेरे पास और है। वीएमओयू कोटा से वर्धमान ओपन जो खुला महाविद्यालय है उससे जो लोग एमकॉम करके आए थे उनको ABST EAFM दोनों के अंदर कंसिडर किया है इस बार। इग्नू एफएनटी होती है, फाइनेंस एंड टैक्सेशन, जो लोग सीए कर चुके हैं उनको एक साल के अंदर एमकॉम की डिग्री दी जाती है जिसको बोलते हैं इग्नू एफएनटी, उनको ABST में किया गया था। क्या सीए वालों को एलिजिबल किया गया था? बिल्कुल नहीं, बिग नो। ये मैं खुद बैठा इंटरव्यू देने गया था, ठीक है, एग्जाम भी दिया था यूं ही, हालांकि मेरे पास कुछ भी नहीं था, फिर भी चेक करने के लिए, लेकिन उन्होंने सीधा सीधा मना कर दिया कि सीए जो है वो कंसिडर नहीं करेंगे, ठीक है। उनके तर्क भी बड़े बेतर्क थे, कुतर्क थे, तर्क तो क्या थे, लेकिन कुल मिला के बात ये है आपको एलिजिबल नहीं करेंगे, मतलब इंटरव्यू में घुसने ही नहीं दिया जाएगा, बाहर से ही फ्री कर देंगे। नोटिफिकेशन आ चुका है। नेट के लिए अभी आपके पास कौन सा चांस है? दिसंबर का चांस आप मान के चल सकते हैं, अगले जून का भी अगर ठीक रहा तो आरपीएससी अपने तरीके से काम करती रही तो जून का अटेम्प्ट भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। नेट का एग्जाम कैसे क्लियर करना है अलग से करेंगे, ये बातें अलग से करेंगे अपन कभी, ठीक है। अब जो रेलेवेंट सब्जेक्ट के लिए मैं कह रहा था, आरपीएससी ने लास्ट ईयर क्या किया था, एक कमेटी बनाई थी, ठीक है। और उस कमेटी को ये काम दिया गया था कि आप हर सब्जेक्ट के लिए, जैसे ABST है, EAFM, उनके लिए सब्जेक्ट्स की लिस्ट तैयार कर दीजिए कि ये सब्जेक्ट आपके होने चाहिए। इनको कहा गया कि रेलेवेंट सब्जेक्ट, क्योंकि वहां वर्ड लिखा हुआ है रेलेवेंट सब्जेक्ट, ठीक है, और अलाइड सब्जेक्ट या उससे जुड़े हुए सब्जेक्ट। तो इस संबंध में जो कमेटी है वो रिपोर्ट उसकी भी आ गई है। आरपीएससी ने आज जब नोटिफिकेशन जारी किया तो उसके साथ वो कमेटी की रिपोर्ट भी जारी की और उसमें बताया कि ABST वालों के लिए कम से कम ये सब्जेक्ट आपकी डिग्री में होने चाहिए। तो वो मैं एक झलक आपको दिखा देता हूँ उसकी भी। ये है वो कमेटी की इक्विवेलेंस कमेटी मीटिंग, ठीक है। इन्होंने कहा कि जो कोर सब्जेक्ट है आपके, उसके अलावा ये अलाइड सब्जेक्ट की लिस्ट इन्होंने दी है, ठीक है। इसके अंदर इन्होंने लिखा है ABST के अंदर आपके सब्जेक्ट ABST खुद लिखा है एक तो इन्होंने, Commerce हर जगह लिखा हुआ है, क्योंकि Commerce कहाँ लिखा हुआ है, UGC NET के अंदर तीन पेपर नहीं होते, UGC NET Commerce का एक ही एग्जाम करवाती है। फिर अकाउंटिंग और फाइनेंस होना कंपलसरी है, ठीक है। सिमिलरली EAFM में इकोनॉमिक्स, बैंकिंग और बैंक बिजनेस इकोनॉमिक्स लिखा है इन्होंने, और BADM में बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, बिजनेस और ये, और BADM का एक झगड़ा तो कोर्ट में चल ही रहा है, वो भी इस कमेटी ने लिखा हुआ है, वो MBA का या ऐसा कुछ है, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। अब जो नोटिफिकेशन आया एक नज़र उसके ऊपर मैं आपको बता देता हूँ उसकी की हाईलाइट्स। ABST के 86 पोस्ट है, सबसे हाईएस्ट Commerce के अंदर, ठीक है। बिजनेस एडमिन की 71 है, EAFM की 70 पोस्ट है, क्लियर। फॉर्म 25 से 26 से लेके अगली 25 तक ओपन रहेंगे, ठीक है। 55% आपके होने चाहिए। इसके बाद में एग्जाम जो है अक्टूबर में प्रस्तावित है, ठीक है। तो एटलीस्ट आप मान के चलिए 100 दिन आपके पास है, क्लियर। पोस्ट के लिए कुछ बताने की मुझे आवश्यकता नहीं है, स्वर्णिम पोस्ट जो है वो होती है assistant professor की, ठीक है। ये सारी बातें हैं। अब अगर आप लोग प्रिपरेशन करना चाहते हैं इस assistant professor के लिए तो मैं आपको बता दूं, OneExam जो है, मैं और मेरे साथी फैकल्टीज़ यहाँ पे तीनों सब्जेक्ट के लिए courses चल रहे हैं, ठीक है। ABST और EAFM का 50% से ज़्यादा सिलेबस हो चुका है और अगले एक महीने के अंदर, नेक्स्ट वन मंथ के अंदर उस सिलेबस को, रिमेनिंग को भी कंप्लीट किया जाएगा, ताकि हमारे पास सफिशिएंट टाइम बचे रिवीजन के लिए, ठीक है। रिवीजन के लिए भी क्लासेस ली जाएगी और रिवीजन के दौरान एमसीक्यूज भी करेंगे प्रैक्टिस, और कोर्स का कंटेंट आप जाके देख सकते हैं। अगर आप एक बार क्लासेस देख लेते हैं कॉन्सेप्चुअली, थ्योरेटिकली, किसी भी अदर सोर्स को आपको रेफर करने की ज़रूरत नहीं है, इतना अश्योरेंस जो है वो मैं आपको दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये courses अभी अवेलेबल है OneExam App के ऊपर।
क्लियर? या आप सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो उस हिसाब से आप प्लान कर सकते हैं। ये सारी बातें हैं इससे संबंधित। इसके अलावा स्पेशल जो अपने EAFM से मैं जुड़ा हुआ हूँ, ठीक है, तो EAFM के लिए अपन सेपरेटली डिस्कस करेंगे आज या कल एक डिटेल प्लान। अब आगे नब्बे सौ दिन किस तरीके से हमें जो है वो चीज़ों को लेके चलना है, क्या नज़रिया रखना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, कहाँ ज़्यादा फोकस करना है, गहराई से चर्चा करेंगे, ठीक है। Thank you very much, धन्यवाद। मैं उम्मीद करता हूँ मेरी जानकारी आपको काम आएगी कहीं ना कहीं, तो मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। Thank you.